नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev पर। तो दोस्तों, बहुत बार आप कमेंट में क्वेश्चन करते हैं कि सर बताइए कि मैक्सिमम एज जो है वो अप्लाई रीट में अप्लाई करने की जो मैक्सिमम एज है वो कितनी है, या फिर को, कोई इसमें एज में छूट है क्या या नहीं, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों। तो ऐसे किसी भी क्वेश्चंस का न कि न तो इस नोटिफिकेशन REET 2021 में, न 2017 में, न 2015-16 वाला जो नोटिफिकेशन उसमें किसी में भी इस चीज़ का आंसर नहीं है, इस क्वेश्चन का कोई रिप्लाई नहीं है, क्योंकि इसमें दोस्तों रीट में आपके एज की कोई बाध्यता है अथवा नहीं है, उसके बेस पे आज हम बात करेंगे। तो इंश्योर कीजिएगा कि दोस्तों हम ये वीडियो एंड तक देखेंगे। और इसमें डॉक्टर डीपी जारोली जो कि अध्यक्ष हैं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि आरबीएसई अजमेर के, वो क्या कहते हैं एज लिमिट के बारे में दोस्तों उसमें भी बात करेंगे। तो दोस्तों राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि REET recruitment eligibility exam for teachers, इसका पहले ये नाम था, अब है Rajasthan eligibility exam for teachers के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को न्यूनतम अथवा अधिकतम उम्र की पाबंदी नहीं है बिल्कुल भी। जिसके पास रीट के लिए निर्धारित शैक्षणिक योग्यता है वो आवेदन प्रक्रिया के हिस्सा बन सकते हैं। यही नहीं, प्रतियोगी परीक्षाओं में सबसे बड़ा नेगेटिव मार्किंग का डर भी रीट में नहीं होता। इससे साफ ये है कि दोस्तों अभ्यर्थी अगर किसी सवाल का गलत जवाब भी देते हैं तो पेनल्टी के रूप में उनके अंकों में कोई कटौती नहीं होगी। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान द्वारा जारी रीट की अधिसूचना में अभ्यर्थियों की उम्र के संबंध में कोई खुलासा नहीं किया गया है। इस वजह से ऑनलाइन आवेदन के साथ ही बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों के बीच संशय की स्थिति बन गई थी। हालांकि उम्र का कोई कॉलम नहीं होने के कारण अभ्यर्थियों को आवेदन प्रक्रिया में समस्या का सामना नहीं करना पड़ता, लेकिन उनमें आवेदन पत्र निरस्त होने की आशंका बनी रहती है। जो थोड़े से ओवर एज टाइप स्टूडेंट्स हैं, जो अभ्यर्थी हैं, वो रीट में अभ्यर्थियों को प्रश्न पत्र हल करने के लिए दोस्तों ढाई घंटे मिलते हैं, यानी कि डेढ़ सौ मिनट और डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं, तो एक मिनट में एक क्वेश्चन आपको हल करना होता है। रीट उत्तीर्ण करने के लिए अभ्यर्थियों के विभिन्न वर्गों को न्यूनतम अंकों में छूट दी गई है। यह व्यवस्था इस साल से शुरू है। सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए साठ परसेंट, अनुसूचित जनजाति के लिए पचपन, जाति ओबीसी, अति पिछड़ा वर्ग यानी कि एसबीसी या एमबीसी और आर्थिक रूप से कमजोर यानी कि ईडब्ल्यूएस के लिए पचपन फीसदी, समस्त श्रेणी की विधवा और परित्यक्ता महिला और भूतपूर्व सैनिक के लिए पचास फीसदी और इसी के साथ जो दिव्यांग हैं उनको चालीस फीसदी और शहरिया जनजाति के लिए है उनको जो है छत्तीस फीसदी न्यूनतम उत्तीर्णांक दोस्तों तय किए गए हैं। अब दोस्तों नेगेटिव मार्किंग के बारे में बात की और न्यूनतम जो अंक कितने चाहिए उसके बारे में बात की। अब बात करते हैं कि एज का क्या फैक्टर रहता है। तो दोस्तों इस बेस पे अगर हम बात करें कि डॉक्टर डीपी जारोली जो कि अध्यक्ष हैं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के, उन्होंने क्या कहा, तो देखिए कि रीट में बैठने के लिए उम्र की कोई बाध्यता नहीं है। अभ्यर्थी के पास निर्धारित शैक्षणिक योग्यता यानी कि बी ए बी एड या फिर ट्वेल्थ और B S T C D L Ed होनी चाहिए। परीक्षा में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। तो ये डॉक्टर डीपी जारोली का दोस्तों बयान, जिसके अनुसार ये स्पष्ट है कि आपको जो है कोई भी निर्धारित एज का फैक्टर का सामना नहीं करना पड़ता कि इससे ज़्यादा एज वाला नहीं बैठ सकता है, इससे कम। तो जो भी आपकी एज है अकॉर्डिंग टू आपकी एलिजिबिलिटी वो सही है, उसमें दोस्तों आप एलिजिबल है।
और दोस्तों रीट में अभ्यर्थियों को सबसे बड़ी राहत नेगेटिव मार्किंग में छूट रहती है। आमतौर पर समस्त प्रतियोगी परीक्षाओं में तीन सवालों का गलत जवाब देने पर एक अतिरिक्त अंक की कटौती हो जाती है, यानी कि एक बटा तीन कटौती होती है। अगर कोई अभ्यर्थी बारह सवालों का गलत जवाब देता है तो उसके सोलह अंक कट जाते हैं, लेकिन रीट में ऐसा नहीं है। अभ्यर्थी जितने सवालों का गलत जवाब देगा महज उतने ही दोस्तों अंक कटेंगे, यानी कि जो एक अंक का गलत जवाब दिया तो एक ही अंक उसका डेढ़ सौ में से कम हुआ, बाकी उसका कोई एक्स्ट्रा जो दोस्तों है वो इसमें कटौती नहीं है। बाकी दोस्तों कोई भी अपडेट आती है रीट के संबंधित तो वो आपको वीडियोज़ के माध्यम से और पोस्ट के माध्यम से अवेलेबल कराता रहूँगा। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको इस आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि रीट में आवेदन हेतु अधिकतम एज क्या है। कई सारे अभ्यर्थी पूछते हैं कि सर हम दूसरे राज्य से हैं और हमारे लिए क्या एज की एलिजिबिलिटी है, तो कोई भी एज का निर्धारित मापदंड नहीं है। आप चाहे जो है बीस साल के हो या फिर आप जो है एक सौ बीस साल के हो, आप आवेदन कर सकते हो। थोड़ा सा इस जोक ऑफ the part, तो ये थोड़ा सा मजाक में लीजिएगा आप इसको, लेकिन सीरियस बात यही है कि आपके एज का कोई भी इसमें जो है सीमा नहीं। हालांकि आगे जाकर जब आपकी थर्ड ग्रेड की जो मेन रिक्रूटमेंट होगी उसमें दोस्तों थोड़ी सी प्रॉब्लम रह सकती है, मे बी अगर आप ओवर एज हैं, चालीस प्लस हैं, तो वहाँ थोड़ा सा एक फैक्टर रह सकता है। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट है वो आपके सामने। नमस्कार, धन्यवाद।